और कंक्रीट दोनों के। What are the ingredients देखना हाँ what are the ingredients of concrete concrete कितने चीज़ों से मिलके बना होता है?
Sand, cement and aggregate.
ठीक है, तीनों के मिक्सचर से कंक्रीट बना होता है, तीनों के बारे में हाँ आपको तीनों के बारे में पता है, सीमेंट के बारे में भी पता है कि सीमेंट में अधिकतर ज़्यादा हमारा क्या होता है, लाइम होता है, चूना होता है, ठीक है, बहुत सारी बाइंडिंग चीज़ें होती है, ठीक है, उस सीमेंट के बारे में सब पढ़ा चुकी हूँ, initial setting time, final setting time और क्या क्या प्रॉपर्टी होती है।
सेम सीमेंट और बनता यस टाइम चूना।
सीमेंट के बारे में आप थोड़ा सा ब्रीफ कर देना, थोड़ा सा लिख देना। फिर क्या होता है हमारा फाइन एग्रीगेट, इसमें क्या आ गया, सैंड आ गया, ठीक है, रेती आ गई।
यस मैम
रेती क्या चीज़ हो, होती है वो भी आपको पता है कि पार्टिकल्स छोटे होते हैं जो सीव्स से पास हो जाते हैं, है ना, जो सीव्स के four point seven five M M से जो पास हो जाए वो क्या हो जाते हैं हमारे फाइन, और जो ऊपर रह जाए वो हो जाते हैं कोर्स, मतलब एग्रीगेट।
वो फर्स्ट यस
और एग्रीगेट के बारे में भी आपको मालूम है कि कंक्रीट में अधिकतर स्ट्रेंथ कौन देता है, हमारा एग्रीगेट या फिर गिट्टी, ठीक है। तो explain the requirement of good concrete, अच्छे कंक्रीट की विशेषताएँ बताएँ, ठीक है। अच्छा कंक्रीट वही होगा जब आप अच्छे तरह से मिक्स करोगे, बैचिंग करोगे, प्लेस करोगे और कॉम्पैक्ट करोगे, ठीक है, और बाद में तरी करोगे, तभी वो क्या करता है, पूरी स्ट्रेंथ लेता है। और एक अच्छे कंक्रीट को अपनी सारी विशेषताएँ निभानी चाहिए, मतलब वो वर्केबल भी होना चाहिए, ड्यूरेबल भी होना चाहिए, सस्ता भी पड़ना चाहिए हमको, और उसका काम अच्छे से करना चाहिए।
अच्छा वर्क करता।
ये सारी चीज़ें आप लिख देना, ठीक है। आई बात समझ में? फिर देख रहे हैं हम डिस्क्राइब वर्केबिलिटी ऑफ
यस मैडम
भाई कभी कभी लगा रहेगा।
कंक्रीट, ठीक है। वर्केबिलिटी ऑफ कंक्रीट के बारे में बात करते हैं हम।
अरे मादरचोद।
ये पवन क्या हॉस्टल में रहता है क्या? चलो म्यूट।
नो मैम
घर पे रहते हो क्या पवन?
मैं आगे रह रहा हूँ।
अच्छा ठीक है, मैं म्यूट कर रही हूँ आपको थोड़ी देर के लिए, है ना। वर्केबिलिटी क्या होती है कि काम करने में वर्केबल होना चाहिए। वर्केबिलिटी से ऐसा नहीं करेंगे कि जैसे पानी का रेशो पे हमारी वर्केबिलिटी डिपेंड करती है, मगर हम पानी को एक्सीड भी नहीं करेंगे। क्यों एक्सीड नहीं करेंगे? एक्सीड करना मतलब ज़्यादा बढ़ाएँगे नहीं। अपन ऐसा नहीं करेंगे हमने पानी बढ़ा दिया, काम करने में आसानी हो जाएगी, कंक्रीट मिक्स अच्छे से हो जाएगा, प्लेस अच्छे से हो जाएगा, कॉम्पैक्ट अच्छे से हो जाएगा। मगर वो पानी जब सीमेंट के अंदर वो पानी सूखता है ना तो जगह कम करता है और क्या हो जाता है, सीमेंट श्रिंक हो जाता है। श्रिंक हो जाता था, एक तो वो सुकुड़ गया और कम हो गया, पानी निकल गया क्योंकि हीट ऑफ हाइड्रेशन से निकल गया। तो अगर हमने ज़्यादा गीला कंक्रीट बनाया ना तो अंदर क्या रह जाएँगे, एयर वॉइड्स रह जाएँगे। हम क्या चाह रहे हैं, हमारा कंक्रीट अच्छे से काम करे मगर स्ट्रेंथ भी हो, ठीक है। तो हम उतना ही वर्केबिलिटी रहनी चाहिए जितनी काम में हमको ज़रूरत लगे।
हेलो।
हाँ, क्यूरिंग ऑफ कंक्रीट क्या होती है, आपको क्यूरिंग के बारे में मैंने बताया। तरी होती है, तरी तीन तरह से हो सकती है। तरी एक तो शेड बना करके, जहाँ हमने कंस्ट्रक्शन करा उसके ऊपर हम शेड कर दो, छाँव कर दो, तो उसमें जो पानी है वो आराम आराम से अपनी हीट ऑफ हाइड्रेशन करते हुए ख़त्म होगा। दूसरी चीज़ मैंने बताई थी, गनी बैग्स होते हैं, एक टाट के बोरे रहते हैं जिनको हम हमारे स्ट्रक्चर के ऊपर बिछा देते हैं। रोड हो गया, रोड पे अधिकतर आपने बिछे हुए देखे होंगे, ठीक है, उनको समय समय पर गीला किया जाता है तो उससे क्या करते हैं वो अपना तरी कर लेते हैं।
हाँ।
तीसरी चीज़ होती है कि हम पाइप से स्प्रे करके तरी करते हैं, ठीक है, तीनों चीज़ मैं समझा चुकी थी। फैक्टर अफेक्टिंग वर्केबिलिटी, कौन से फैक्टर हमारी वर्केबिलिटी को अफेक्ट करते हैं, तो कौन कौन से फैक्टर हमारी वर्केबिलिटी को अफेक्ट करते हैं। अगर हमने ढंग से कंक्रीट बिछाया नहीं है, प्लेस नहीं करा है, टाइम पर हमने उसके इनिशियल सेटिंग टाइम के पहले हमने उसको सेट नहीं करा, तो ये सारे फैक्टर्स हमारी वर्केबिलिटी को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। डिफाइन मोर्टार, मोर्टार को समझाओ और उसके वेरियस मोर्टार मटेरियल को समझाओ। तो मोर्टार को आप कैसे समझा दोगे, मोर्टार को आप कैसे समझा दोगे, मोर्टार को कैसे समझाओगे, ऐसे समझाओगे कि एक तो जोड़ने वाला मटेरियल रहता है, बाइंडिंग मटेरियल रहता है, दूसरा हमारा फाइन एग्रीगेट रहता है या फिर हमारा सैंड रहता है, ठीक है। इससे मिला करके हम क्या बनाते हैं, मोर्टार बनाते हैं। अब दूसरी चीज़ ये होती है कि हम जब मोर्टार बनाते हैं तो हम कौन-कौन सी आ, हमारे मोर्टार के मटेरियल्स होने चाहिए। तो मोर्टार के मटेरियल्स हम देखते हैं हमारे यहाँ होते हैं। मोर्टार के मटेरियल्स हम लाइम को भी यूज़ कर सकते हैं, सीमेंट को भी यूज़ सकते हैं, सीमेंट और लाइम के कॉम्बिनेशन में भी हम मोर्टार को यूज़ कर सकते हैं और मड को भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको जब मोर्टार के मटेरियल आते हैं तो आप ऐसे लिखोगे चूना वाला मोर्टार, सीमेंट वाला, या फिर लाइम और सीमेंट के कॉम्बिनेशन वाला और मड वाला। मड मतलब हमारी मिट्टी, ठीक है। इन मटेरियल को जब हम सैंड के साथ में यूज़ करते हैं तो हमारा अलग अलग टाइप का मोर्टार बनता है। मड को हम पुराने टाइम समय में यूज़ करते थे और हम अंतर अंदर की दीवारों पर और बाहरी दीवारों पर दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं उसको, ठीक है। दूसरा हमारा लाइम और सीमेंट मोटर, लाइम मोटर होता है और फिर लाइम सीमेंट, मम्मी मोटर बंद कर दो। दूसरा हमारा क्या था, चूना वाला मोटर होता है, लाइम मोटर होता है। फिर हमारा क्या होता है, लाइम और सीमेंट का मोटर होता है कि जिसमें हम क्या करते हैं, लाइम के साथ में सीमेंट मिलाते हैं। ये सीमेंट से सस्ता होता है और लाइम से थोड़ा सा महंगा होता है, मगर इसकी स्ट्रेंथ भी आ जाती है। फिर अगला होता है हमारा सीमेंट मोटर। तो ऐसे सब आपको इतना लिखना है, ठीक है। समझ में आ गया तो आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो।
अगला है हमारा mention the function of sand in mortar. Mortar हमारी रेती के क्या कार्य होते हैं हमारे मोर्टार को करने में। एक सेकंड। मोर्टार के अंदर वो हम देख रहे थे। तो सैंड के कार्य मैंने बताया, बल्क देता है, वॉल्यूम देता है, सेटिंग देता है, श्रिंकेज से बचाता है, हमारे स्ट्रेंथ देता है। फिर हम बात कर रहे थे हमारे टेस्ट मोर्टार के। तो जो ये टेस्ट है ये मोर्टार के और कंक्रीट के हम एक साथ पढ़ लेंगे इनको, क्योंकि हमको वीडियो देखना है या फिर अगर हो सकता है आपके अगले महीने से ऑफलाइन कॉलेज लग जाएँगे तो आप हम वहाँ पे इनको करके देख लेंगे। बाकी हम थ्योरेटिकल तो निपटा ही ले रहे हैं। फिर होता है हमारे properties and use of mortar. Properties मतलब क्या क्या कार्य अच्छे से करना चाहिए, तो वो आपको पता है कि ड्यूरेबल होना चाहिए, वर्केबल होना चाहिए, ये सारी चीज़ें होना चाहिए, ये सब आप लिख देना। फिर यूज़ क्या होते हैं तो यूज़ के बारे में भी आपको पता है। अब अगली चीज़ देखना, प्रपोर्शन ऑफ कंक्रीट। प्रपोर्शन मतलब ग्रेडिंग भी होता है, ठीक है। दूसरी चीज़ मैंने वो बताया था आपको, रेशियो बताया था अलग, one is to two is to four, एक एक तीन, एक डेढ़ तीन, ऐसे सारे रेशियो बताए थे अलग अलग कंक्रीट के। मैं आपको अभी फोटो खींच के मैंने शायद डाला नहीं था ग्रुप में, मैं डाल दूंगी प्रपोर्शन ऑफ कंक्रीट। ये देखो,
मैडम कब डाला?
हाँ नहीं डाला, मैं डाल दूंगी आज। देखो एम पाँच का होता है एक पाँच दस, एम साढ़े सात का होता है एक आठ, एक चार आठ, दस का होता है एक तीन छः, एक दो चार, एक डेढ़ तीन, एक एक दो, एक एक तीन।
हाँ हाँ मैम बताया था हाँ।
ये सबको पता है इसमें कौन सी चीज़ क्या है, कौन सी चीज़ क्या नहीं है। ये देख करके आप समझ जाते हो ना।
हाँ मैडम।
ये सीमेंट है, ये हमारा पूरा जो सैंड है, और ये हमारा क्या है, एग्रीगेट है।
हाँ मैम। हाँ मैम पता है।
ये हम इतने वेट के हिसाब से हम बैचिंग करते हैं। बैचिंग मैंने दो तरह की बताई थी, एक वॉल्यूम बैचिंग और एक वेट बैचिंग। मतलब वॉल्यूम बैचिंग मतलब हम क्या करते हैं उसमें वॉल्यूम से लेते हैं, मतलब एक नाप या एक आयतन हमने रख लिया, तगारी हो चाहे हमने डब्बा ले लिया, चाहे कुछ भी तगारी वगारी से अगर हम बैचिंग करते हैं तो वो होती है हमारी वॉल्यूम बैचिंग, ठीक है, आयतन वाली बैचिंग होती है। और अगर हम वेट से करते हैं, हम तोल से करते हैं, तो वो कौन सी होती है, वेट बैचिंग। अगर हाँ, दोनों में से अच्छी कौन सी है पूछेगा अगर एक्सटर्नल तो क्या बोलोगे कि वेट वाली ज़्यादा एक्यूरेट है। क्यों एक्यूरेट है? क्योंकि वेट में चीज़ें ज़्यादा हमको समझ में आती है या हमारा जो रेशो है सही तरह से होता है। क्यों सही तरह से होता है? क्योंकि इसकी डेंसिटी, हमारी सीमेंट की डेंसिटी अलग होगी, सीमेंट का घनत्व अलग होगा, बारीक रेती का घनत्व अलग होगा और मोटी गिट्टी का घनत्व अलग होगा। तो घनत्व के आधार पे या इनके अलग-अलग साइज या शेप के आधार पे वो वॉल्यूम ज़्यादा या कम ले सकते हैं। मतलब अगर भारी चीज़ है, मोटी चीज़ है, एक जैसी बनावट है, नुकीली पुकीली नहीं है, तो वो कितना थोड़ा जगह ही घेरेगी, ठीक है। मगर अगर ऐसी आड़ी टेढ़ी है तो वो इतनी जगह और इतनी जगह वेस्ट हो गई, मतलब इतना इसने इतना इतना आयतन तो घेर ही लिया साथ में। तो ये चीज़ होती है हमारी, ठीक है। आई बात समझ में आपको इतनी?
तो मैंने बताया था आपको प्रपोर्शन ऑफ कंक्रीट, मतलब ये सारी ग्रेड होती है, ठीक है। ग्रेड या रेशो की बात करता है तो आपको दिखाना है कि कौन सा रेशो कितने प्रपोर्शन का। सेग्रीगेशन मैंने बताया था, सेग्रीगेशन हम मतलब हमारे कंक्रीट में मटेरियल को अलग-अलग हो जाना, ठीक है। अगर आपने सही तरीके से मिक्सचर मिलाया नहीं है, मिक्स नहीं करा, पानी से ढंग से मिलाया नहीं, तो हमारे क्या हो जाएगी, गिट्टी अलग चली जाएगी, रेती अलग चली जाएगी, सीमेंट अलग चले जाएगी, मतलब मटीरियल सेग्रीगेट हो जाएगा, अलग अलग हो जाएगा। ब्लीडिंग क्या होती है, अगर हम ज़्यादा मात्रा में पानी मिला देते हैं तो क्या होता है, सीमेंट बह के निकल जाती है, या जब हम कंस्ट्रक्शन करते हैं या भराव करते हैं तो तरापों में से क्या होती है, सीमेंट बहने लगती है, ठीक है, वो होती है हमारी ब्लीडिंग होती है। और कॉम्पेक्शन क्या होता है, कॉम्पेक्शन मैंने बताया था जब हम अपना मटेरियल डालेंगे अपने, आ, सांचों उसके अंदर, आ, अपने तरापों के अंदर, तो क्या करना पड़ेगा हमको, कॉम्पैक्ट करना पड़ेगा। दो तरह से कॉम्पेक्शन बताया था मैंने, एक तो मैनुअल कॉम्पेक्शन और एक मशीन कॉम्पेक्शन। मैनुअल मतलब हम हमारे हाथ से या आ, आ, इंसान अपने खुद के तरीके से कॉम्पैक्ट करता है। तो मैनुअल में भी दो तरह से कॉम्पैक्ट हो सकता है, एक तो वुड की रॉड से और एक हमारी स्टील की रॉड से, ठीक है, या तो सरिये के रॉड से। और दूसरा मशीन कॉम्पेक्शन में क्या, हमारी जो रॉड रहती है वो ऑलरेडी फिट होती है मशीन में, तो वो कैसी होती जाती है, कॉम्पैक्ट होती जाती है। अब हमने क्या देखा था, discuss, discuss various testing on the concrete, ये हमारा बचा हुआ है, और टेस्ट मोटर के टेस्ट और ये कंक्रीट के टेस्ट हम अगले वीडियो में या अगली क्लास में देख लेंगे, या अभी टाइम मिलता तो अभी हम वीडियोस देख लेंगे, ठीक है। ये आरसीसी के बारे में बताया था, रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट, ठीक है, जिसमें सरिया होता है सीमेंट कंक्रीट के साथ में, वो होता है हमारा आरसीसी। पीएससी के बारे में बताया था मैंने, प्री स्ट्रेस कंक्रीट, मतलब जो सरिया हम पहले से फिट करते हैं, ठीक है, वो होता है हमारा प्री स्ट्रेस कंक्रीट। मतलब ये हमारा साइट के अंदर ही क्रिएट होता है, मगर ये साइट से अदर जगह पे क्रिएट होगा और ला करके इसको साइट पे फिट कर देंगे, ठीक है। एफ आर एस होता, एफ आर सी होता है हमारा फाइबर रेनफोर्स कंक्रीट। इसके बारे में मैं नहीं पढ़ाई थी क्योंकि ये आता है इंजीनियरिंग वालों को। फाइबर रेनफोर्स कंक्रीट, ठीक है। फाइबर रेनफोर्स कंक्रीट में क्या करते हैं, हम कंक्रीट के साथ में छोटे छोटे से फाइबरस मटेरियल डाल देते हैं, फाइबर के मटेरियल हम उसमें डाल देते हैं, ठीक है। तो वो होता है हमारा एफ आर सी, ठीक है। आर बी सी क्या होता है हमारा, रेनफोर्स्ड ब्रिक कंक्रीट, हम ब्रिक के मटेरियल के साथ में कंक्रीट का उपयोग करते हैं। It is the combination of reinforcement brick and mortar. समझ में आई बात, रेनफोर्समेंट को ब्रिक मोर्टार के साथ में लगाते हैं। Nowadays it is old fashion, मतलब पूरा ओल्ड हो गया, हम इसको यूज़ में नहीं करते हैं। देखो एक तरह का हमारा लोड बियरिंग वॉल मैंने बताई थी, मतलब हमारी जो वॉल जो रहती है वो ही मेन लोड झेलती है, तो ये कंस्ट्रक्शन पहले होता था। उसके ऊपर हम क्या करते थे, हमारी गर्डर देने के लिए रेनफोर्समेंट लगाते थे, ठीक है, चाहे रेनफोर्समेंट सरिये का टाइप नहीं था वो वो हम गर्डर लगाते थे, गार्डर फर्शी के मकान बोला करते थे उसको, ठीक है। तो ये उसी तरह का हमारा एक कंस्ट्रक्शन है। It is generally use in the slab. कहाँ में यूज़ करते हैं हम? स्लैब में यूज़ करते हैं, छत भरने में। लिंटल, हमारे खिड़की दरवाज़ों के ऊपर जो हम लिंटल बनाते हैं उसमें, या बीम्स में, ठीक है। RBC first class brick with high compressive strength are use. सबसे फर्स्ट क्लास ब्रिक यूज़ करेंगे जिसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कैसा होगा? हाई, ज़्यादा होगा। Dense cement mortar is use to embed the reinforcement. The reinforcement material may be mild steel. हम क्या करते हैं रेनफोर्समेंट की जगह पे क्या करते हैं, रेनफोर्समेंट मटेरियल कौन से स्टील का यूज़ करते हैं, माइल्ड स्टील बार्स यूज़ करते हैं, ठीक है। अलग अलग टाइप के जो हम सरिया भी होता है उसमें भी अलग अलग टाइप के हमारे बार्स होते हैं। जो नॉमिनल और नॉर्मल रहता है सबसे आ, ये कह लो जो यूज़ में आता है वो होते हैं माइल्ड स्टील बार्स होते हैं। ये हर जगह पे हम high H Y S D bar use नहीं करते, एक होते हैं H Y S D, H Y S D bar. तो ये क्या होता है, high yielding stressed, high yielding stressed bar, ठीक है। तो ये कैसे होता है, ये अच्छे और भारी कंस्ट्रक्शन में यूज़ होता है जहाँ पे हमारी यील्डिंग, यील्डिंग मतलब यील्डिंग स्ट्रेस ज़्यादा आती है। ये आपको आगे समझ में आएगा अगर आरसीसी आप पढ़ते हैं तो आपको यील्डिंग, माइल्ड स्टील की प्रॉपर्टी या अलग अलग मटेरियल की प्रॉपर्टी समझ में आएगी, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं आरबीसी की, तो आरबीसी में हम कौन सा नॉर्मल हमारा नॉमिनल माइल्ड स्टील के बार यूज़ करते हैं। The reinforcement, the reinforcement is laid on horizontally और वर्टिकली, या तो आड़ी बिछा सकते हैं या फिर हम खड़ी भी बिछा सकते हैं। आई इतनी बात समझ में?
Yes madam.
ये आरबीसी के बारे में इसको क्या बोलते हैं, रेनफोर्स्ड ब्रिक सीमेंट,
Concrete cement sorry.
हाँ सॉरी कॉन्क्रीट, कॉन्क्रीट बोलेंगे, सही बोला सक्षम, ठीक है। तो ये तीन चार तरह की चीज़ है, मुझे लगता है ये आपको समझने ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें सिर्फ नॉर्मल हमारा जो आरसीसी यूज़ होता है वो रहता है। ये चीज़ आपको बाद में आएंगी या हो सकता है अभी भी हो, अभी हम सिलेबस टैली कर लेते हैं, ठीक है। इन्वायरमेंट हमने लास्ट क्लास में हमने हमने लास्ट सेमेस्टर में मैंने आपको इन्वायरमेंट सब्जेक्ट पढ़ाया था, उसमें हमने पढ़ा था कि हमारा जो वेस्ट उत्पादन होता है या फिर जो भी हमारी फैक्ट्रीज में से जो राख निकलती है, राख क्यों निकलेगी, उसमें जलते हैं बहुत बड़े बड़े बॉयलर, ठीक है। तो बॉयलर क्या होते हैं, ये भट्टे टाइप रहते हैं, भट्टे टाइप रहते हैं, वो क्या करते हैं, पानी को गर्म करते हैं। जब पानी गर्म होता है तो उसमें से क्या निकलती, स्टीम निकलती। आपको याद है पहले के टाइम में स्टीम की रेल्स होती थी, मतलब स्टीम के द्वारा हमारी मशीनें चलती थी।
हाँ
स्टीम से कैसे चलती? जब भाप रहती है ना, तो जब आप पानी उबालते हो अपने घर में, तो वो तपेली के अंदर आपने अगर प्लेट रख दी तो प्लेट उछलने लगती है, ठीक है, फोर्स लगाती है। तो जब हमारी स्टीम रहती है ना, वो फोर्स लगाती है, एक तरह का फोर्स जनरेट करती है, जिसके कारण हमारी मशीनों में चलन आता है या मोशन आता है, ठीक है। तो इसके लिए हम लगाते हैं बड़े बड़े बॉयलर, आपके क्रॉक क्रॉक्रॉस बॉयलर, बहुत सारे अलग अलग तरह के बॉयलर्स होते हैं। आप अभी इंजीनियरिंग अगर करते हो तो आपको पढ़ना रहेंगे, या फिर ज़रूरत नहीं रहती, आप सिर्फ जनरली ऐसे देख लेना क्रॉक्रॉस बॉयलर, ऐसे अलग अलग टाइप के बॉयलर रहते थे, फर्स्ट ईयर में पढ़े थे, ठीक है। तो उसमें से बॉयलर चलते हैं। अब बॉयलर चलाने के लिए भी तो हमको कुछ जलाना पड़ेगा, तो वहाँ पे क्या जलती है, कोयले जलते हैं, लकड़ी जलती है, तो उसमें से क्या निकलती है, हमारी राख निकलती है। अब राख है तो राख किस काम में आएगी, अब तो बर्तन भी नहीं मंजते उसमें, उससे, है ना। तो हम क्या करें ऐसा कुछ कि हमारा जो वेस्ट मटेरियल है उसको वापस क्या करें, रिसाइकल कर लें। मैंने आपको उसमें ती थ्री आर फॉर्मूला बताया था, थ्री आर सिद्धांत, तीन आर का सिद्धांत पढ़ाया था आपको पिछली क्लास में।
हाँ हाँ हाँ
क्या था?
रीयूज रिड्यूस रिसाइकल
रिफ्यूज, सबसे पहले रिफ्यूज, रिड्यूस, रिसाइकल, ठीक है।
रिसाइकल।
रिड्यूस तो पहले क्या करो, कम करो, रिफ्यूज करो मतलब ऐसा मटेरियल हम लेने से, लेने से करने से मना करो। फिर रिड्यूस करो मतलब उपयोग कम से कम करो, मतलब वेस्ट कम से कम निकले हमारा, ठीक है। फिर क्या करो, रिसाइकल करो। रिसाइकल का मतलब क्या होता है, जो वेस्ट प्रोड्यूस है उसको रिसाइकल करो। अब जैसे आ, मैं, मैं एक उदाहरण के लिए एक पेन खरीद के लाई, उसमें रिफिल डली हुई है, ठीक है, यूज़ एंड थ्रो वाला नहीं है। अब मेरी इच्छा है भैया पेन तो पाँच रुपये का है, मैं फेंक दूँ, वापस से नया खरीद लूँ, मगर नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि ये पेन अच्छी कंडीशन में है, हम इसको क्या कर सकते हैं, रिसाइकल कर सकते हैं, मतलब इसमें रिफिल डाल सकते हैं और इसी को यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा रिसाइकल, ठीक है। आई बात समझ में आपको? तो ये होता है हमारा रिसाइकल। तो तीसरा आर का सिद्धांत जो था मैंने पढ़ाया था आपको, रिसाइकल। रिसाइकल मतलब वापस से हमने उसको उपयोग किया, वापस से उपयोग किया तो वापस से क्या उपयोग करा, अभी मैंने आपको बताया था, वापस से ये उपयोग करेंगे जो उसमें से ऐश निकल रही थी, राख निकल रही थी, उसका उपयोग करके हम क्या बनाएंगे, ईंटों को बनाएंगे। आई बात समझ में? बॉयलर समझाया, बॉयलर में जल रहा था कोयला, कोयले में से जल निकल के आई राख।
हाँ मैडम।
अब राख हमारे लिए क्या है, वेस्ट मटेरियल है, इंडस्ट्री वालों के तो वेस्ट है ना। तो आप जैसे लोग क्या करोगे, अलग-अलग तरह का वेस्ट इकट्ठा करके लाओगे, ठीक है। फ्यूचर में जब आप एमटेक करो या इंजीनियरिंग करो तो आप ऐसा करना, स्लज होता है एक, स्लज मैं समझाती हूँ आपको स्लज क्या होता है। देखो ऐसा मत सोचना कि ये तो गंदी चीज़ है या बेकार चीज़ है। क्या होता है, जब नालियाँ चलती है, देखो, बहता हुआ पानी कोई सा भी हो, थोड़े टाइम के बाद शुद्ध हो जाता है, ठीक है? क्योंकि क्यों ऐसा बहता हुआ पानी वो ठीक हो जाता है? आपको मैंने जब मैं आपको वाटर ट्रीटमेंट समझा रही थी तो मैंने आपको समझा था एक एरिएशन, ठीक है? मैं इसलिए अभी आपको पिछली क्लास का बता रही हूँ क्योंकि मैं इन्वायरमेंट में सब कुछ पढ़ा चुकी थी। एरिएशन बताया था तो उसमें क्या करा था हमने, फुहारा टाइप चलाया था, नीचे से पानी डाल करके उसको चढ़ाव पे से उतारा था, जिसके कारण क्या रहती है, जो वातावरण में हमारी ऑक्सीजन है वो क्या करती है, पानी को शुद्ध बनाती है, वापस से उसके बैक्टीरिया मारती है। बीओडी पढ़ाया था, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है, पढ़ाया था, याद आ रहा है कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा? अरे हाँ ना करो ना।
हाँ मैडम
यस मैडम पढ़ाया था बायोलॉजी में।
हाँ, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, तो ये क्या होती है, जो हमारे बैक्टीरिया मारने में जो हमारी डिमांड लगती है, कौन सी डिमांड, ऑक्सीजन की डिमांड। तो जैसे जैसे हम पानी में ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं ना, या जैसे जैसे हम उसमें बबल क्रिएट करते हैं, या ज़्यादा से ज़्यादा एटमॉस्फेयर में पानी पानी फैला हुआ सा रहता है, तो उसको क्या मिलती है, वातावरण की ऑक्सीजन मिलती है। तो जिसके कारण हमारा पानी क्या हो जाता है, ट्रीट, या फिर हमारा जो कचरा रहता है वो सड़ने लगता है। सड़ने वाली जो प्रोसेस होती है, मतलब जब हमने उसको सड़ाया तो उसमें जो बैक्टीरिया उत्पन्न होते हैं, कौन से बैक्टीरिया, जिनको पनपने में ऑक्सीजन लगती है, और वो बैक्टीरिया क्या करते हैं, कीटाणु को और विषाणु को, जो बेकार चीज़ें होती है उसको खाते हैं और सड़ाते हैं, ठीक है। जब हमारा कचरा या नाली का पानी या जो नाले का पानी जब सड़ जाता है तो क्या हो जाता है, उसमें से सारे गंदे या विषाणु या जो हमारे हार्मफुल बैक्टीरियाज रहते हैं वो क्या होते जाते हैं, रिमूव हो जाते हैं। फिर उसके बाद जो बचता है ना नीचे स्लज बचता है, तो आपको पता बताया था मैंने सेडिमेंट्री टैंक, ठीक है। सेडिमेंट्री टैंक में क्या होता है, थोड़े टाइम हमने क्या फिटकरी वाले पानी को या दूषित वाटर को ऐसा कैसा छोड़ दिया था, तो वो क्या हो गए थे, आ के नीचे सेट हो गए थे, है ना, मोटा कचरा बन गया था, और बाकी के पानी को हमने आगे बढ़ा दिया था। तो वो जो मोटा रेतड़ा और राखोड़ा उस टैंक में बचता है वो होता है, कहलाता है हमारा स्लज। आई बात समझ में? कुछ चीज़ मिस हुई क्या?
हाँ मैडम।
देखो ये आगे आपको काम में आएगा, या आप अगर ऐसे हो कुछ क्रिएटिव तरह के इंसान हो तो आपके पास लेबोरेटरी आपकी लैब में रखी हुई है, आपको वेस्ट मार्केट में हर तरह का आप वेस्ट आप देखो, आप अपने आ, समझ से सोचो कि किस तरह से हम वेस्ट को किस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी चीज़ हो, जैसे आपको waste out best out of waste की वो जो कंपटीशन रहता है उसमें ये सारी चीज़ें रहती है कि आप फोकट के खोखे पोके से कुछ चीज़ें बनाते हो, है ना, वही चीज़ होती है। अगर इन्वायरमेंट में ऐसा कुछ वेस्ट है जिससे आप कुछ रिसर्च करके कुछ अच्छा बना सकते हो, तो वो आपका छपने लायक या बहुत बड़े-बड़े कॉलेज में प्रेजेंटेशन देने लायक आप होगे, और हो सकता है आपको स्कॉलरशिप मिल जाए, आपको रिसर्च करने के लिए कोई स्पॉन्सर कर दे, ठीक है, वो सारी चीज़ होती है। तो मैं ये क्यों बता रही हूँ, फ्लाई ऐश ब्रिक में क्या करते हैं हम, जो राख बचती है हम उसका कुछ अमाउंट हमारी ब्रिक में मिलाते हैं, ठीक है, हमारी ब्रिक ब्रिक में मिलाते हैं और ब्रिक को बनाते हैं, ठीक है। अब दूसरी चीज़ भैया, ये अगर अच्छी होती तो हम इसी का यूज़ करते। पहले जब इसका जो भी प्रारंभ हुआ होगा तो सबने सोचा होगा क्या ये वो जो ब्रिक बनती है उस तरह का स्ट्रेंथ देगी, क्या पानी कितना सोखेगी, टूटेगी कितनी मजबूती पे, है ना, मतलब उसकी मजबूती कितना होती है। तो अलग अलग जैसे हमने है ना सीमेंट का एक टेस्ट करा था जिसमें बीस परसेंट पानी मिलाया था, पच्चीस परसेंट मिलाया था, तीस परसेंट मिलाया था, थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाया था, है ना। फिर हमने चालीस भी मिला था, तो चालीस पे हमने क्या पाया कि सीमेंट का तो आ ही नहीं रहा था इनिशियल सेटिंग, मतलब सब पूरा ख़राब हो गया था।
हम्म।
तो हम इसी तरह से क्या करते हैं, हम पहले फ्लाई ऐश को कुछ पाँच परसेंट मिलाएंगे, छः परसेंट मिलाएंगे, सात परसेंट मिलाएंगे और अलग अलग हम बहुत सारी ब्रिक बना के देखेंगे और उन पे सारे टेस्ट लगा के देखेंगे और किससे कंपेयर करेंगे, अपनी जो ट्रेडिशनल ब्रिक जो अभी यूज़ हो रही है। तो ऐसे अलग अलग तरह के आप ब्रिक बनाओगे, उसको भट्टी में तपाओगे और फिर देखोगे कि भैया अगर इसके रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं, अगर अपनी ट्रेडिशनल ब्रिक से ये अच्छी टूट रही है तो मतलब ये सारी दुनिया को पता लगना चाहिए कि आपने इतना परसेंट मिलाया राख का और आपने ईंट का मसाला बना के ईंट बनाई तो आपकी ईंट अच्छी बनी। तो ऐसे ही पुराने टाइम में किसी ना किसी रिसर्चर ने इसका वो करा होगा, फ्लाई ऐश की ब्रिक बनाई होगी, मतलब जो राख की, राख का उपयोग करके ईंटें बनाई होगी, तो वो अब चलित हो गई है। चलित हो गई है मतलब हमने देख लिया है कि वो अच्छी है। अच्छी क्यों है, एक तो हमारे वेस्ट से बन रही है, ठीक है, दूसरी पहली तो रिसाइकल हो गई और अब हमारी स्ट्रेंथ भी अच्छी दे रही होगी तभी ये बिक्री होगी फ्लाई ऐश की ब्रिक। तो इसलिए अब हमको उसको पढ़ना है, मतलब ये ट्रेडिशनल ब्रिक से हट करके ये स्टैंडर्ड ब्रिक हो गई। किसी ना किसी ने होलो ब्रिक भी बनाई होगी, होलो ब्लॉक्स बनाए होंगे, तो उसने पाया होगा कि टेम्परेचर कम मिला होगा। तो ये भी अब अपन को पढ़ना, नहीं नहीं जो रिसर्च आती है, आप कुछ चीज़ का रिसर्च कर लेते हो, वो अगर सिद्ध हो जाती तो आपको क्या मिल जाएगा, पेटेंट मिल जाएगा कि नहीं ये वाली चीज़ें अब पूरे मार्केट में यूज़ होनी चाहिए, ठीक है। रेफ्रैक्टरी ब्रिक्स, इसको हम बाद में पढ़ेंगे। तो अब मैं समझा रही थी, जैसे इसमें फ्लाई ऐश को यूज़ करके ब्रिक बनाई ना बेटा, तो हम क्या करेंगे, सीमेंट में फ्लाई ऐश का यूज़ करके भी हम सीमेंट कंक्रीट बना करके देखेंगे, ठीक है। सीमेंट को पाँच परसेंट कम कर देंगे, पाँच परसेंट किसको मिला देंगे, हमारी फ्लाई ऐश को मिला देंगे, ठीक है। मैं ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये माइनर का एक टॉपिक रहता है, माइनर प्रोजेक्ट आपको आता है इंजीनियरिंग में, तब मेरा टॉपिक था फ्लाई ऐश का यूज़ हमारी सीमेंट में। मतलब एक तो पाँच परसेंट सीमेंट कम हो गई तो पाँच परसेंट मेरी सीमेंट का पैसा बच गया, मैं कुछ भी कंस्ट्रक्शन करती हूँ, और मैंने पाँच परसेंट क्या मिला लिया, ये वेस्ट मिला लिया राख, तो मतलब इसका रीयूज़ कर लिया, तो दोनों चीज़ अच्छी हो गई, एक तो पैसा मैंने बचा लिया और फ्लाई ऐश का यूज़ कर लिया। तो मैंने अलग अलग टेस्ट लगाएंगे, कुछ टेस्ट अच्छे बैठ जाएंगे, कुछ टेस्ट बुरे बुरे भी रिजल्ट देंगे।
है ना। बुरे क्यों देंगे भैया, जिसमें पैसा लग रहा वो तो ऑब्वियस सी बात है अच्छी चीज़ ही होगी। मगर अगर हम कुछ पैसा बचा करके इसको ऐसी जगह पर यूज़ कर ले जहाँ पे स्ट्रेंथ कम ज़रूरत है, या सिर्फ हमको बल्क देना है, बल्क मतलब वॉल्यूम देना है ताकि हमारा एक स्टेबिलिटी बनी रहे और एक वॉल्यूम भी रहे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं फिर इसका यूज़ वहाँ करते हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें रहती है। एक हमारी सबसे बड़ी समस्या है स्लज की, ठीक है। जो हमारा कूड़ा रहता है, मतलब कौन सा स्लज, उसमें वेजिटेशन मटेरियल नहीं होने चाहिए। वेजिटेशन मटेरियल मतलब उगने टाइप वाले, या फिर जो ऐसे रहे कि जिसमें पानी लग जाए तो वापस से क्या हो जाए, आ, वो हो जाता है ना, आ, अंकुरित हो जाते हैं। ऐसा कोई चीज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर हम अगर ऐसी चीज़ हमारे बिल्डिंग में यूज़ कर लेते हैं तो क्या होता है, वो हमारी बिल्डिंग को वीक बनाती है, ठीक है।
बीजी
मैंने आपको ऐसा ऐसा स्लज है ना, तो ये वाला खाद में काम आता है, ठीक है। आप उसको खाद बना, खाद में डाल दो, अपने खेतों में डाल लो, मगर खेतों में भी काम नहीं देगा, नहीं तो कचरा बगदा उग जाता है, जो घास वास उग जाती है वो हमारी फसल को नुकसान देती है, ठीक है। तो हम वैसी वेजिटेशन मटेरियल को हम खुले में ऐसे डंप कर देते हैं जहाँ हमारी वेस्ट लैंड होती है, ठीक है, जो जो ज़मीन को हमको ज़रूरत नहीं होती, हम इसे खेती वेती में भी नहीं डालते हैं, ठीक है। तो हम ध्यान रखेंगे कि अगर हमारा कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो किसी भी चीज़ में, चाहे ब्रिक कह लो, चाहे हमारा कंक्रीट कह लो, इसमें कैसे मटेरियल नहीं आने चाहिए, वेजिटेशन मटेरियल नहीं आने चाहिए, मतलब अंकुरित होने वाले, क्योंकि हमारी बिल्डिंग वर्ष भर धूप में भी रहती है और वर्ष भर पानी भी उसमें लगता है, ठीक है। किसी भी प्रकार का लगे, चाहे छत पे आ रहा है पानी, बारिश का पानी हो, चाहे आपके वाटर सप्लाई का पानी हो, तो ये चीज़ें क्या होती है, आपने देखा है पीपल के पेड़ उग जाते हैं बिल्डिंगों में, सब जगह देखा होगा। तो धीरे धीरे ये पेड़ क्या होते हैं, बड़े होने लग जाते हैं, बड़े होने लग जाते हैं तो इनकी जड़ें भी फैलती है।
हम्म।
तो जड़ें कहाँ फैलेगी, जड़ें तो धक्का मारेगी तो स्ट्रेस जनरेट करेगी हमारी दीवारों पे, तो ये क्या करती हैं, क्रैक जनरेट करती है, क्रैक बना देती है, तिराड़े बना देती है। तो हमको जैसे ही हमको कोई सा भी पेड़ दिख रहा है तो ये मत कहना कि पाप लगेगा, पाप नहीं लगेगा, इसको हटा दे, निकाल दे, निकाले कि नहीं निकाले, तो भैया फट से पहली फुर्सत में आप उसको निकाल देना, क्योंकि क्या होगा वो जैसे जैसे बड़ा होता जाएगा ना तो वैसे वैसे आपके स्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाता जाएगा, और जैसे जैसे बड़ा होगा तो उसकी जड़ें रहेंगी और उसी में पानी भी घुसता जाएगा, तो क्या होगा, हमारा स्ट्रक्चर वीक हो जाएगा, ठीक है।
मैडम।
भले आप निकाल करके उसको खुले में जहाँ आपकी ज़मीन हो, धरती हो, वहाँ पे रोप दो, तो वो पाप भी कंपनसेट हो जाता है, मतलब पाप नहीं लगेगा आपको। अगला दिख रहा है आपको पेवर ब्लॉक्स। पेवर ब्लॉक्स क्या होते हैं, आपने रोडों पे आजकल देखे ऐसे अलग अलग टाइप के डिज़ाइन वाले लगे हुए रहते हैं, आपके कॉलेज में ही देखे पेवर ब्लॉक्स लगे, चढ़ाव के नीचे होके लाल लाल तरह के गुटके लगे रहते हैं, सब जगह दिख जाते हैं वो, नगर निगम वाले लगाते हैं। तो वो ब्लॉक क्या रहते हैं, ऐसी बनावट के रहते हैं, एक में एक फिक्स हो जाते हैं, और उन इसमें क्या सीमेंट की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, नीचे सिर्फ चूरी बिछानी रहती है। चूरी मतलब हमारी जो आ, इसमें एग्रीगेट क्रशिंग की जो चूरी निकलती है वो उसका एक कोट करते हो आप, मतलब एक बेस प्रोवाइड करते हो और ऊपर से पेवर ब्लॉक को फिक्स करना चालू कर देते हो, मतलब एक में एक इंटरलॉकिंग कर देते हो, उसकी बनावट ही वैसी रहती है, तो उसको बोलते हैं हम पेवर ब्लॉक्स।
सैंड
ठीक है, इसका आपने जनरली देखा ही होगा पेवर ब्लॉक्स। ठीक है, तो ये था ब्रिक। तो ब्रिक में मैं चार तरह की चीज़ें आपको नोट्स दे दूंगी, समझा तो मैं चुकी हूँ, ठीक है, और हम समझ लेंगे। तो हमारा ये पहला पार्ट में से हमारा सिर्फ बच रहा है हमारा ये टाइल्स वाला पार्ट है ना, टाइल्स हमने अभी तक नहीं पढ़ी हुई है। टाइल्स में कुछ नहीं है, एक दिन या आधे घंटे का लेक्चर होगा। तो हमारा पहला निपट गया। अब आ जाओ, ये रेड रेड दिख रहा है आपको सिलेबस में, ठीक है, डिटर्मिनेशन, हाँ
लाल बल्किंग ऑफ सैंड है ना।
टेस्ट है ये, ठीक है। Fineness modulus by sieve analysis of fine aggregate. Fineness modulus क्या होता है, हमारी छन्नियों से जब हम उसको छानते हैं तो हम देखते हैं कि हमारा फाइनेस मॉडुलस क्या है, मतलब पूरे के पूरे रेती में कितने फाइन मटेरियल है, कितने कोर्स हैं, तो हमारा मैक्सिमम जो निकलेगा हम उसको दर्शा देते हैं कि हमारा सीव किस तरह का ग्रेड का है, सॉरी हमारा जो रेती है किस तरह के ग्रेड का है। ग्रेड क्यों बोलते हैं, मतलब वो छन्नियों में से छनेगा तो कितना वेट कितनी छन्नी में से छना वो हम निकालते हैं। ठीक है, बल्किंग ऑफ सैंड पे हमको समझना है, तो ये मैं लिख लेती हूँ अपना टेस्ट नंबर थ्री, बल्किंग।